नमस्कार मित्र, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों मित्रों, दिनांक 29 जनवरी 2023 से हो जाइए सावधान, क्योंकि बहुत बड़ा भेद खुलने वाला है मित्रों। और यह भेद आपके जीवन में किस तरह का परिवर्तन लेकर आएगा, अशुभ रहेगा या शुभ रहेगा, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। वीडियो बहुत खास होने वाली है मित्रों, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा। तो आइए सबसे पहले अगर नजर डालें पंचांग पर, तो मित्रों 29 जनवरी को रविवार का वार है, साथ में माघ मास के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि है और भरणी नक्षत्र है। और आप सभी को बता देते हैं कि शुभ एवं शुक्ल नामक योग का निर्माण हो रहा है। वहीं अगर सूर्य की स्थिति देखें मित्रों, तो सूर्य मकर राशि में विराजमान रहेगा, तो वहीं दूसरी ओर चंद्रमा जो है वह मेष राशि के उपरांत वृषभ राशि में संचार करेगा। तो अब ऐसे में समस्त ग्रहों की चाल का एवं नक्षत्रों की चाल का आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा, कौन से शुभ समाचार आपको सुनने को मिलेंगे, कौन से अशुभ समाचारों की प्राप्ति आपको होगी, क्या सावधानियां आपको बरतना पड़ेगी और किन चुनौतियों का सामना आपको करना पड़ेगा, समस्त बातें समस्त ग्रह गोचर की चाल के आधार पर एवं कालखंड के आधार पर हम आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो में बताई गई एक एक बात को बड़े ही ध्यान से सुनिएगा मित्रों। वहीं वीडियो के अंत में एवं बीच में हम आपके लिए बहुत ही चमत्कारी उपाय एवं सिद्ध मंत्र लेकर आए हैं जो आपके जीवन का कल्याण करने के लिए कारगर सिद्ध होंगे। तो आइए सबसे पहले तो सिर्फ वही भक्त इस वीडियो को लाइक करें जो अपने माता-पिता से प्यार करते हैं, और कमेंट बॉक्स में गुरु जी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए कमेंट बॉक्स में 3 बार ओम हनुमंते नमः अवश्य लिखिएगा। गुरुदेव आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे। तो चलिए मित्रों, अब आप सभी का कीमती वक्त गवाए बिना वीडियो की शुरुआत करते हैं गुरु जी के एक छोटे से अनमोल वचन से। तो मित्रों, हमारे गुरु जी कहते हैं कि यदि परिस्थिति बदलना जब मुश्किल ना हो तो मन की स्थिति बदल लीजिए, सब कुछ अपने आप ही बदल जाएगा। मित्रों, हमारे गुरुजी कहते हैं कि जीवन में कभी-कभी ऐसी परिस्थितियां आती है कि हम उन परिस्थितियों से बाहर निकलने में बिल्कुल भी सक्षम नहीं हो पाते हैं। तो तब आप उस परिस्थिति को छोड़कर मन की स्थिति को बदलने का प्रयास करें, क्योंकि जब मन की स्थिति बदल जाएगी तो आप जीवन में बहुत आगे बढ़ेंगे और परिस्थिति भी सुधर जाएगी। तो गुरुजी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। तो आइए बात करते हैं अगले 24 घंटों के महत्वपूर्ण समय अंतराल की। तो मित्रों, इस समय के अंतराल में आपको ध्यान रखना है कि अपने दफ्तर से जल्दी निकलने की कोशिश करें और वे काम करें जिन्हें आप वाकई पसंद करते हैं। मित्रों, अब चूंकि बता देते हैं कि दफ्तर में आपका हाफ डे भी हो सकता है और बीते दिनों में जितना धन अपने आप को बेहतर बनाने के लिए इन्वेस्ट किया था उसका फ़ायदा आपको मिल सकता है मित्रों। यानी कि जो पैसा आपने अपनी पर्सनालिटी पे खर्च किया था, अपने ऊपर खर्च किया था, जैसे कि जिम गए थे, कपड़े खरीदे थे या ऐसे जो अपने ऊपर खर्च किए थे, उनका फ़ायदा आपको मिल सकता है। आपकी एक अलग ही छवि का निर्माण होगा और लोग आपके प्रति अच्छे से आकर्षित होंगे। परिवार वालों का हंसी मजाक भरा बर्ताव घर के वातावरण को बहुत बढ़िया, हल्का फुल्का और खुशनुमा बनाकर देगा। लेकिन मित्रों आपको बता देते हैं कि परिवार के लोगों के साथ हंसी मजाक करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि परिवार का कोई ना कोई व्यक्ति किसी ना किसी टेंशन में, डिप्रेशन में रहता है किसी चीज़ को लेकर। तो अगर आप घर परिवार में छोटे मोटे हंसी मजाक करेंगे तो इससे वातावरण बहुत ही अनुकूल बना होगा। वहीं बता देते हैं कि आपको प्यार की मदहोशी में और हकीकत फसाना मिलकर एक मालूम होंगे, लेकिन ध्यान रखिएगा मित्रों कि प्यार की मदहोशी में इतना भी ना खो जाए कि आपको अपने काम धंधे ही ना दिखाई दे। बता देते हैं कि थोड़ा सा अपने काम पर भी ध्यान देना जरूरी होगा। मित्रों घर के कामों को पूरा करने के बाद हमारी जो गृहिणियां हैं फुर्सत में टीवी या मोबाइल पर कोई मूवी देख सकती है, लेकिन वक्त ज़ाया बिल्कुल ना करें। यदि घर के कुछ अधूरे काम पूरे नहीं हुए हैं तो उन्हें पूरा कर लें और वक्त की बर्बादी बिल्कुल भी ना करें। मित्रों वैवाहिक जीवन के दृष्टिकोण से देखें तो चीज़ें आपके पक्ष में जाती हुई नजर आ रही है। वैवाहिक जीवन बहुत ही ज़्यादा अनुकूल रहेगा। मित्रों अपने जीवन साथी के साथ ऑनलाइन मूवी देखकर आप अपने लैपटॉप व इंटरनेट का सही इस्तेमाल कर सकते हैं रात के समय, क्योंकि दिन में सबको काम रहता है। मित्रों कच्चे कोयले किसी धोबी को प्रेस करने के लिए दान में देने से लव लाइफ अच्छी रहेगी। अपने वजन पर नज़र रखें और ज़रूरत से ज़्यादा खाने से बचें, क्योंकि मित्रों आपका यदि वजन नियंत्रण में नहीं होगा तो कहते हैं कि जो मोटापा होता है वह बीमारियों का घर होता है। इसलिए बाहर का कुछ भी खाने से बचना है और अपने वजन को आप जितना नियंत्रण रखेंगे उतना ही बढ़िया आपके लिए रहेगा। मित्रों किसी करीबी से आपका झगड़ा हो सकता है। अब उस झगड़े की जड़ क्या है, उस जड़ को पता लगाने की कोशिश करें और बीज से ही काट दे। मित्रों और बात कोर्ट कचहरी तक भी जा सकती है, यानी कि राय का पहाड़ बन सकता है, बात का बतंगड़ बन सकता है, तो थोड़ा सा सावधान रहना बहुत जरूरी होगा। मित्रों बता देते हैं कि आपको होशियारी और प्रभाव का उपयोग संवेदनशील घरेलू मुद्दों को हल करने के लिए करना चाहिए, क्योंकि आपका यह जो होशियारी और प्रभावशील वाला गुण है, यह घरेलू मुद्दों को सुलझाने के लिए बहुत बढ़िया कारगर साबित होगा। यात्रा के चलते रोमानी संबंधों को बढ़ावा मिलेगा और लोगों को अपने आप को समझने की जरूरत है। यदि आपको लगता है कि आप दुनिया की भीड़ में कहीं खो गए हैं तो आप अपने लिए वक्त निकालें और अपने व्यक्तित्व का आकलन करें कि आप कहाँ पर सही है, कहाँ पर गलत है, कैसे करना है, क्या करना है। ये सारी बातें जो होती है अपने ऊपर ध्यान देने की होती है। मित्रों, यदि आपने लंबे समय से कहीं घूमने फिरने के लिए योजना नहीं बनाई है तो चूंकि आज शाम के वक्त आप अपने परिवार के साथ कैंडल लाइट डिनर पर या फिर किसी पार्क में घूमने जा सकते हैं या किसी धार्मिक स्थल पर घूमने जा सकते हैं। बता देते हैं कि मित्रों, आप जो भी करें वह बहुत सोच समझ कर करें, चाहे निवेश करना हो, चाहे किसी को पैसा उधार देना हो। जो यह समझते हैं कि शादी सिर्फ संभोग के लिए होती है वे गलत हैं, क्योंकि आज आपको सच्चे प्यार का एहसास होगा। आज आपको पता चलेगा कि आपका जीवन साथी वाकई आपके लिए स्वर्ग से भी सुंदर है। सुबह की ताज़ी धूप आपको नई ऊर्जा प्रदान करेगी। मित्रों, अपने रिश्तों को मधुर बनाकर रखना एवं पवित्र बनाकर रखना हर किसी के बस की बात नहीं होती है, इसलिए ध्यान रखिएगा कि रिश्ता चाहे कैसा भी हो, अगर उसमें पवित्रता नहीं होगी तो वह रिश्ता कभी भी सफल नहीं होगा। इसलिए पवित्रता रखना, एक दूसरे की बातों को समझना, एक दूसरे को बंधन में बांधे रखना हद से ज़्यादा जरूरी होता है। तो आइए मित्रों, अब हम आपको बताते हैं कुछ ऐसे चमत्कारी एवं सिद्ध उपाय जो आपके जीवन का कल्याण करने के लिए कारगर सिद्ध होंगे। मित्रों, पैसों की बर्बादी यदि आप रोकना चाहते हैं तो यह छोटा सा उपाय आपके जीवन के धन के मार्ग खोल देगा और पैसों की बिल्कुल भी बर्बादी नहीं करेगा। क्या करना है, थोड़ा सा देसी नमक लाल कपड़े में बांधना है और घर के मुख्य द्वार के बीचों बीच लटका देना है। मित्रों, घर के मुख्य द्वार के बीच लटकाने से घर में होने वाली पैसों की बर्बादी रुक जाती है और धन आगमन होना शुरू हो जाता है और सारे कार्य और सारी जिंदगी धन की कमी कभी नहीं होती है। वही मित्रों, एक उपाय यह भी है कि जो व्यक्ति बहुत ज़्यादा मात्रा में शराब पीता है, अक्सर बहुत से घरों में यह समस्या देखने को मिलती है, तो जो व्यक्ति अधिक शराब पीता है उसके घर का कोई भी सदस्य सात बतासे लेकर उन बतासों में सरसों के तेल की तीन चार बूंद डालकर फिर उन बतासों को हाथ से मसलकर चुपचाप घर से बाहर कहीं दूर ले जाकर फेंक दें। ऐसा ग्यारह दिन लगातार करने से शराबी की शराब पीने की लत अवश्य ही छूट जाती है।
तो मित्रों, यह दोनों उपाय आप अपने जीवन में एक बार अवश्य आजमाइएगा। हमारे गुरुजी ने बड़ी ही मेहनत से आप सभी के लिए इन विशेष उपायों को आपके लिए खोजा है। तो हमारी इस मेहनत के बदले सिर्फ इतनी सी विनती है कि डेली हमारे चैनल पर वीडियोस आती है तो आप उन वीडियोस को देखें, जीवन में कुछ सीखें और मित्रों राशिफल का ज्ञान प्राप्त करें। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, कमेंट बॉक्स में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम गुरु जी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए लिख दीजिएगा। लिखने से आप कोई छोटे नहीं हो जाएंगे। और कमेंट बॉक्स में लिखने के बाद अगर आपने हमारे चैनल को यहाँ तक वीडियो देख ली है और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य ही कर दीजिएगा। वह जो स्क्रीन पर आपको लाल बटन दिखाई दे रहा है उसे दबा दीजिएगा, वह पास में वह घंटी भी अवश्य ही।